हलो आज में इस वीडियो में आप लोग को मार्बल दी नियर बेंजे स्टेंड डॉप वोलिम टू का पांच वार आखरी एपिसोड एक्स्प्रेइन करूंगा सो गाइस बिना कोई समय कवाई चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो की शुरुवात में हम देखते हैं वीकेंड और हलकिन को स्कारलेट विच से मिलने आये होते हैं और यही हमें पता चलता है कि वीकेंड स्कारलेट विच का बेटा है और वहाँ विकेंड और हलकिन अपनी शादी के बारे में स्कारलेट विच की राय लेते हैं इस पर स्कारलेट उन्हें अपनी मन्जूरी देती है और पूस्ती है कि वो दोनों शादी कप करेंगे तब विकेंड उससे कहता है कि मैं एक सही वक्त के लिए रुका हूँ इस पर स्कारलेट उससे समझाती है और उससे कहती है कि उसके उपर कोई प्रिशर नहीं है वो जब मर्जी तब हलकिन के साथ साधी कर सकता है फिर अगले सिन में हमें नियो अवेंजर्स के अंडरगरांड हो जाने के बात का निउस दिखाया जाता है जहां सबी नियूस चैनल रोबाटो को फरार घोचित करते हैं और हम देखते हैं नोभा को, शील्ड के स्पोक पर्सन को, हलकिन को और केप्टेन अमेरिका को इस पर कमेंट करते हुए फिर वापस सहा हमें वीकेन हलकिन और स्कॉयल गाल को डिनर करते हुए दिखाया जाता है जहां स्कॉयल गाल प्लंडर नाम के एक चोरो के ग्रूप के बारे में बात करती है और वो कहती है कि वो लोग किसी बड़ी चोरी की प्लैनिंग कर रहे हैं और हमें उन्हें रोकना परेगा तो क्यों ना हम वापस से योंग एवेंजर बन जाए इस पर हलकीन उससे एगरी करता है और विकेंड थोड़ा कन्फ्यूज लगता है वो वो हलकीन और स्क्वेल गाल से कहता है तुम लोग को याद है आकरी बार रोबार्टो ने हमसे क्या कह आता था फिर हमें फ्लेश्वेक में रोबार्टो को दिखाया जाता है जो कि उनसे कहता है कि न्यू एवेंजर को एकाड़ेमी नहीं है ना यह कोई ट्रेनिंग ग्राउंड है और ना यह योंग एवेंजर से मुझे यहां ऐसे लोग चाहिए जो पार्मिशन के लिए वीट साला जा रहा है और वह से कभी स्टॉ हेरो वाले काम नहीं कर सकता इस पहोगा कुष्षा हो जाता है और वह घुस्टे में कोफी कमक तौड़ देता है और रहें हमने तुम पे भरोसा किया था पर तुमने हमें डबल क्रोस किया तभी वहां मेलिसा अपने सुपर हीरिंग से कोई आवाज सुनती है तब हम देखते हैं फ्लंडरर के ग्रूप को जो की तबाई मचा रहे होते हैं और मेलिसा इन्ही के आवाज सुनती है और तब वहां मेलिसा मेंबर वहाँ से भागने की कोशिश करता है तब ही वहाँ वीकेन आ जाता है और वह अपने मेजिक से उसे रोक लेता है फिर नेक्स शॉट में हम देखते हैं वीकेन और होकाई को एक दूसरे से बात करते हुए और वहाँ वीकेन होकाई से कहता है हम फिर से New Avenger की टीम बना रहे हैं तो क्या तुम हमें जोइन करोगे इस पर होकाई उनके प्रोपोजल को accept करता है और वो सभी होकाई को अपने साथ ले जाते हैं फिर हम देखते हैं मेलिसा के पास रोबाटो का कॉल आते हुए और वहां मेलिसा रोबाटो से कहती है हमने जैसा प्लेन किया था वो ऐसा ही हो रहा है इस पर रोबाटो से कहता है तुमने अच्छा काम किया मेलिसा अब सिर्थ तुम मुझे भरोसा रखो और ऐसा कहे कर वो कॉल काट देता है तो गैस इसे ये पता चलता है कि इन सभी के पिछे रोबार्टों का हाथ है और मेलिसा का शील की अंडरकोबर एजेंट होना ये सब एक प्लेनिंग का हिस्सा है तो गैस इहीं पर मारवल दी नियो बेंजर स्टेंड और बॉल्यूम टू कोमिक सीरिस का पांच वार आकरी एपिसोड खतम होता है गैस ये बॉल्यूम टू बॉल्यूम वान से बिलकुल अलग है यहां हमें एक्शन के साथ साथ पोलिटिक्स भी दिखाए गई है और यह कॉमिक सीरिस जाते जाते हमें सस्पेंस में छोड़ गया है जिसका जवाब हमें बॉल्यूम 3 में मिलेगा तो गैस से दिया आपको ये वीडियो पसंद लाए तो इस वीडियो को लाइक कीजे शेयर कीजे और से धमाके दा कंटेंट के लिए नाववर को सब्सक्राइब कीजे और गास मारबल दी न्यवेंजा स्टेंड आप वॉल्यूम 2 कॉमिक सीरिस के सारे एपिसोड डेखने के लिए ये वाली प्लेलिस देखे और मारबल दी न्यवेंजा आप वॉल्यूम 1 कॉमिक सीरिस के एपिसोड डेखने के लिए नीचे वाली वीडियो देखे गुडबाई